हेई फ्रेंड्स वेलकम बैक तो माय चैनल एंचियो और कोचिंग सी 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 क्रिटिव क्राप्स और कुकिंग बाई प्रिया आजकल मेरे पास बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रही है कि मैं आपको ड्राय जिंजर यानि की सौट का पाउडर बनाना सिखाऊं तो फिर चलिए देखते हैं किस तरह से बनाना है आपको मैं बताऊं कि हो मेट जिंजर पाउडर कैसे बनाते हैं अगर आपने टी मसाद की रेसिपी अभी तक नहीं देखी है तो उसको जरूर चेक आउट करें आप में से बहुत सारे लोगों नो उसको एप्रिशेट किया है तो देखना तो बनता है ना उसका लिंक देदूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहां से जरूर चेक आउट कर ले और यह जिंजर पाउडर हमने घर पर बनाया है बहुत ही इज़ी है इसको बनाना और इसके बैनेफिट्स बहुत सारे है इस वीजियो में जिंजर यूज कीजिए उसके बाद मैं इस्पून की हेल्प से इसका जितना भी छिलका है उसको उतार लूँगी अगर आप छिलका उतारना ना चाहें तो उसको इसको इसके भी कर सकते हैं क्योंकि हम जिंजर पाउडर बना रहे हैं तो छिलका भी जिंजर का काफी ज़्यादा तो मैंने यहाँ पर सारा का सारा ginger छील कर रख लिया है और जो छीलका इसमें से बचा है उसको भी आपको फेकना नहीं है इसको आप चाय में डालकर यूज कर सकते हैं तो इसको भी मैं रख दूंगी एक साइड में और आप चाहिए तो यहाँ पर ग्रेटर का यूज कर सकते ह लेकिन मैं यहाँ पर greater का use बिल्कुल भी नहीं करूँगी क्योंकि हाथ कटने का डर रहता है और काफी जादा hectic हो जाता है मैं यहाँ पर आपके साथ शेयर करने वाली हूई शॉट ट्रिक जिसके वज़े से आप कभी बहुती easily ginger powder बना सकते हैं तो मैं यहाँ पर use कर रही हूँ chopper का इसमें आपको अद्रक को खुछ इस ताइप से कच करके edge कर देना है और इस chopper मिसे ना आप बहुत सारी चीज़े कर सकते हैं चॉपर का review भी मैं आपको already दे चुकी हूँ बहुत ही जादा काम का है तो एक बार इसको खरीच जरूर लीज़े सस्ता ही आता है एक बार ट्रैज जरूर करें तो इस तरीके से मेरे यहाँ पर ginger काट कर इसमें edge कर दिया है उसके बाद बस इसको दो तीन बार मैं फुल करू जाए इसके बाद आप इसे किसी भी पेपर पर या फिर कपड़े पर अच्छे से स्प्रेट कर दिजिए तो मैंने यहाँ पर फिलारी से कपड़े पर अच्छे से स्प्रेट कर दिया है जो थोड़े बड़े बड़े पीसी से उनको अगेन आप चॉप कर सकते हैं कपड़े पर इस तरीके से स्प्रेट कर दीजिए और इसको एक दिन तक ऐसे ही दूप में छोड़ दीजिए एक दिन के बाद आप इसे कपड़े से किसी पेपर पर ट्रांसफर कर दीजिए ताकि यह जल्दी से सूख जाए तो आप देख सकते हैं कि सारा का सारा अद्रक बहुती ईजी चौप हो चुका है तो मैं यहां पर इसको दूप में फैला रही हूँ दूप में आप इसको तीन से चार दिन की दूप इस तरीके से दिखाएंगे तो चार दिन में ही अद्रक बहुती अच्छे से ड्राइफ हो जाता है चाहें तो आप इसके ऊपर इस तरीके से कपड़ा भी ढख सकते हैं ताकि इसमें कोई गंदगी ना जाए 5-6 दिन के बाद आप देख सकते हैं कि अधरक बहुती अच्छे से ड्राइव हो चुका है अगर धूप थोड़ी काम है तो आप इसे 7-8 दिन भी धूप में रख सकते हैं और इसके बाद आपको इसे एड करना है एक मिक हो जाता है बिल्कुल रेडी आप देखी सकते हैं कि कितना अच्छा फाइन पाउडर बनकर रेडी हो गया है तो बस यहां पर आपका तयार है यह जिंजर पाउडर इसको आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में या फिर किसी भी प्लास्टिक के जार में भरकर स्टोर कर सकत है तो आप थोड़ा सा पानी लीजिए उसमें एक स्पून ये जिंजर पाउडर एच करके उसको अच्छे से उबाल लीजिए जब पानी आधा रज़े तो इसको पीजिए तो इससे आपकी जुखाम और खासी में काफिर रिलीफ मिलेगा साथी में अगर आप वेट लॉस क करना चाहते हैं तब यह है अगर आपको इन डाइजेशन की प्रॉब्लम है तब भी आप इस जिंजर पाउडर का यूज कर सकते हैं आपको हर सुबाद जिंजर पाउडर की चाय बना कर पीनी है तो इससे आपके डाइजेशन में काफी जादा एफेक्ट आएगा सार्पी स इसके हैं बहुत सारे यूजर गुमया बताने वाली हूँ आपको अपने दूसरे चैनल पर तो जल्दी से इस वाले चैनल के साथ साथ उस वाले चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए आई होप कि आपको वेरा आजकर वीजो काफी ज़्यादा अच्छा लगा होगा उप से घूँ आपको भी!